कि ह्लो एव्रिवर्ट है आज हम केलश्यम ही ऑफसाइड बड़ेंगे जो कि है मोनोग्राफ सो लेट्स चार्ट को कि हम मोनोग्राफ पड़ेंगे इस आज हम सबसे पढ़े केल्श्यम माईडलोक्टिछ टाइटल यहले पहली से लिख दिया केल्स्यम है टाइटल के इसमें आएगा, capital address में आएगा, now इसकी molecular weight, molecular formula is caoh-pultoise-2, molecular weight, 74.09, limit, calcium hydroxide के अंदर, 94% calcium hydroxide present होता है, third point, preparation, preparation, preparation कैसे करते हैं, calcium hydroxide कैसे बनाते हैं, क्या करेंगे, सबसे पहरे cao लेंगे, calcium oxide लेंगे, calcium oxide जिसको, quick line, quick line, calcium hydroxide को common name है, slaked line, slaked line, क्या करेंगे कि calcium oxide के अंदर, जब हम water को डालेंगे, calcium hydroxide के अंदर, जब हम water को फोर करेंगे, तब हमें मिलेगा calcium hydroxide, और bubbles निकलेंगे, bubbles, निकलेंगे, bubbles से heat निकलेगी, heat, heat निकलती है, बहुत large quantity में, it means, ये एक exothermic reaction है, exothermic reaction, exothermic reaction में क्या होती है, heat evolve होती है, एक endothermic reaction होती है, जिसके अंदर क्या होती है, उस reaction के अंदर, heat की ज़रूरत होती है, यानि कि reactant में, हमें heat नेनी के आवश्यक्ता होती है, पर ये exothermic है, इसमें heat evolve होती है, एक बस्टेंज का जो निटेशन आता है यह सब्लड़ाँवा में। तो तेस्ट बिटर होता है यानि कि कैल्शियम फिजिकल प्रॉपरटी से अंदर कैल्शियम हाइड्र ऑक्साइड प्रेजेंट उसके साथ अगर रियेक्षियम करेगा तो हमें कैल्शियम कार्बोनेट मिलेगा जिसको हम लाइन स्टोन भी कहते हैं अगर पॉंट यह है कि अगर अपकी एक्जाम में रियेक्षियम तACTिया लिखने के लिए यारी कि हावसरेट के लिए यारी हो कोई रिखने के लिए तो अपने रियेक्षियन दू Quickly रही हूं को लगा कि इसमें आँ अबे दो मार्डू के दो इक्ण मल जाएंगे लाए और तो इसके बाद रियक्टेंट में जितने भी मॉलेक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट हुआ है like NST हमें gas मिली या hydrogen gas मिली या hydrogen chloride gas मिली तो वह evolve हो रही है gas है तो ऐसा sign लगा है अगर कुछ precipitate हो रहे है कोई पिपटी बन रही है तो ऐसा sign बना है ऐसे में अगर ऐसा आपको लिखेंगे ना ऐसे reaction लिखेंगे तो आपको तो ऐसे ही रिआक्शन्स रिकि काँजियू कार्बॉनेट को अगर हम हीट कर Will कर देंगे तो इस तोलि य केर गयंकियम ऑक्साइड में और सियो टू ने तोट जाएगा केल्शियम ऑक्साइड इस कोई क्लाइब भी बोलते है और इस प्रोसेस को यह कैल्शियम काबुनीट का हीट देना फिर उसको तोड़ देना सी है और सी ओटू में उसको बोलते है लेकिंग। प्रोसेस पने फिर नाम लिखे किनी प्रोसेस की नम है किनी र्यक्शन को नाम तो उसको ने लिखिए। के उब्सक्टास वह मिलें उप्रफिय को फींसैों किसेmost ताने को होती है on increasing on increasing the temperature जैसे तेंपरेचर increase करेंगे solubility decrease होगी ना यहीं पर एक कोई लिख देते हैं इसकी storage का storage जहां पर store करें store in air tight container store in air tight container के अंदर हमें store करके रखना चाहिए इससे सो यह होई physical properties now chemical property of calcium hydroxide calcium hydroxide को जब atmospheric carbon dioxide के सद्रियेट करें तब हमें carbon calcium carbonate plus water मिलेगा जब excess of CO2 calcium carbonate के सद्रियेट करेंगा तब हमें calcium bicarbonate मिलेगा first reaction यह होई second reaction जब calcium carbonate को heat करेंगे तब हमें calcium oxide और water मिलेगा जो करेंगे एक जो थमिक reaction है दोनों की दोनों reaction हमें पहले पढ़ रखी है अगर calcium hydroxide के अंदर उसके molecular weight से के से अगर हम 2-3 लेटर जयदा पानी उसके अंदर मिला देंगे तो हमें milk of lime मिलेगा excess amount of water अगर हम डाल देंगे calcium hydroxide के अंदर तो हमें milk of lime मिलेगा now third property है कि जब lime water के अंदर lime water एक calcium hydroxide को lime water भी बोलते हैं convert हो जाएगा और water दे देगा now fourth है जब calcium hydroxide के अंदर calcium bicarbonate calcium bicarbonate डाल देंगे तो calcium carbonate जो है वो precipitated out हो जाएगा फिफ्थ reaction है जब calcium carbonate को के अंदर जब हम H2O2 hydrogen peroxide hydrogen peroxide जब डालेंगे तब यह जो पर ऑक्साइड हो प्रेसिपिटेट हो जाएगा एंदी form of calcium per oxide cao2.8h2o precipitate हो जाएगा इसके पाद इसकी तीन और प्रोपर्टीज यह नोड़ान करें तो यह है अब नेक्स तीन प्रोपर्टीज यह तीनों प्रोपर्टीज बहुत इंपॉर्टेंट है लिख लिख कर याद करिए बैलेंस chemical equation को याद करने की कोशिश करिए टो क्लोरीण रट्ट कौल्री उसके विख से लिख से बानी नहीं हिक रहें उस से हमें क्लोरीच विख से बीख मिलेंसमुड मिलेगा Mobile inya ज्योहिए jsou cold है किसाँ जब rate करेंगे हम chlorine को cold milk of lime जी साच जब chlorine rate करेगा तो हमें calcium hypo chloride मिलीगा C A C C L O whole twice 2 plus calcium chloride plus H2O first reaction यह होगा याद लिख लिख कर याद करें next one is with hot milk of lime यह hot milk of lime chlorine chlorine कितना molecule six molecules of chlorine निन遊戲 क्लोरेट मैं यद sekो विद होना चाहिए मटक द्रैग कोई नहीं यह बाटती wnे कल्सियम फॉरीपड सुल्सियम होनन चाहिए कोई श्यड़ ट्रिच सब्सक्राइए आग्पनर करें लिख द्रिक कोंन से नहीं अप्राई पोरिंके साहरो चलोलरील के साथ हमने क्यार चलोल है यह कलशियम हाइपोख्वारीयड को C-A-C-L-O-Holtois-2 नेक्स के अंदर हमने hot milk offline लिया जिसके अंदर हमें calcium chloride मिला कितना molecule है यह भी ध्यान रफना है कि यहांपर 6 है यहांपर 2 है तो हमें calcium chloride मिला नेक्स के अंदर हमने cold dry calcium hydroxide लिया जिसके अंदर हमें calcium hypo chloride नेक्स के टेस्ट पर प्योरिटी यहांपरिटी क्या क्या प्रेजन हो सकती है heavy metal, arsenic, iron, phosphate, aluminium यह सब प्रेजन हो सकती है इसके हमें limit test करें पता लवाना पड़ेगा कि यतनी quantity मारे present है यह इंप्रेजन है यह इंप्रेजन है यह नहीं जब हम a solution of calcium hydroxide है जब हम calcium hydroxide को solution के को जब acetic acid CH3 COOH के अंदर CH3 COOH के अंदर dissolve करेंगे तो यह हमें reaction देगा calcium का इसे हम बता लगा सकते है कि calcium hydroxide है ही है ना यूज़स पर आते हैं यूज़स के बहुत सारे हैं सबसे पहले main use दो है एक तो dentistry मे यूज़स होते है नाउ सब्सक्राइब लिए यूज़स के काम आता है यह निट्रलाइज गैसेड आसेड को कंट्रोल करता है और यूज़स इंदेंटिस्ट्री डेंट्रिस्ट्री मतलब देंटल प्रोड़क्ट में यूज़स होता है एकस्टर्नली एकस्टर्णली का मतलब होते है टॉपिकली स्किन पर अप्लाइड जम करते हैं तो एकस्ट्रिंजिंट प्रापटी देता होता है तो स्टॉप करें ब्लड को नुप्र टारी लुज मुशन ओ और वहाई तो birु यूर्झी करते चैल्शियम हाईडॉकॉजिख обнаруж का पीसक्हें करें शुक्ति नॉमें आपकिन त当 भी देन्ट स्ट मृतन है का यौज होता है सिफें देंदर से और अद़नेंदर टॉडियायली एक्सटरनली स्किंद लोशुं ऑली प्रहपेरेशन के अंदर यूज होता है का पुर ईसकल एक्सपार सिउ टुटो तिया जो सास हम जो सास फेकते हैं उसके अंदर क्या होता है CO2 होता है उसको एब्जॉब करते हैं टेस्ट के अंदर तो यह हुए इसे करते हैं केल्शियम हईड्रोक्साइड जो है वो एक बेस है जिसका पी एच है 12.3 तो टाइप ओफ एनलिसस क्या होगी जब बेस का रहें जो टाइट्रेशन करेंगे वो एसेट के साथ करेंगे सो निउट्रिलाइजेशन टाइप ऑफ एनलिसिस जो इसकी टाइप ऑफ एनलिसिस है एनलाइट को प्रिपेर कर दें एनलाइट का मतलब है जो हम कॉनिकल फ्लास्क के अंदर लेंगे क्या लेंगे सबसे पहले 3 ग्राम कैल्शियम हाइड्र ऑक्साइड को 10 ml एलकोहल की साथ शेक करेंगे देन उसके बाद 10% सुक्रोस का सॉल्यूशन लेंगे जो कि 490 ml लेंगे फिर तीनों को आपस में डिजॉल्व कर लेंगे शेक कर लेंगे अच्छे से 5 मिनिट तक शेक करने के पाद रेस्ट पर रख देंगे देन उसके बाद उसका यूस करेंगे फिर कॉनिकल 250 ml एंडलाइट इसके उदर हम लेंगे और उपर में ब्योर्ट में लेंगे ब्योरेट के अंदर हम लेंगे वन नॉम लॉफ एच सील क्योंकि इसके आंदर हमने कैल्शियम हाइड्र ऑकशाइड जो लिए था वह ऊकर आपस है तो में स्टानरेट सॉल्यूशन में स्टैंड यह को यह हो कि डिआ रा हमारा क्लांप इर प्रम्स को में भी बीट स्टेन्ट भी बोलते हैं क्लां स्थांड या ब्यूरट पाउरट या या प्रिट इसके आप हैं अंदर हम जो इंडीकेटर ने यह indicator indicator is phenophthalene phenophthalene is an indicator phenophthalene is an indicator so अब होगा क्या drop by drop drop by drop हम HCl Viorate से conical frost के इंदर डालेंगे conical frost के इंदर डालेंगे सबसे पहले HCl जो है calcium hydroxide के साथ react करेगा और हमारा बन जाएगा calcium chloride प्लस में water प्लस में water जब calcium hydroxide खतम हो जाएगा तब hydrogen chloride जो है hydrochloric acid जो है वो हमारे phenophthalene indicator के साथ react करेगा और colorless solution बना देगा क्यों ऐसा हुआ क्योंकि phenophthalene जब हमने initially इसके अंदर डाला था इस कॉनिकल फ्रस के अंदर डाला था तब इसका पिंक पिंक कलर था क्योंकि मैंने पहले बताया था फिनॉप्थलीन बेस के अंदर तो देता है पिंक कलर और एसेड के अंदर देता है एसेड के अंदर देता है कलर लेस कोई कलर नहीं देता सो केल्शिम हाइड्रोक्सड तो बेस है जब हमने initially फिनॉप्थलीन डाला था हमें पिंक कलर मिला क्योंकि बेस के अंदर डाला था जब केल्शिम हाइड्रोक्सड बेस खटम हो गया तो इसके अंदर फिनॉप्थलीन बचा देन उसके बाद उपर से एसड आ रहे तो यह ए एंपोइंट बताता है सो हमारी रियक्शन कंप्लीट हो गई एंपोइंट हम एक पिंक टू कलर लेस मेल गया ना उसके बाद हम आते हैं एक्विवेलेंट फेक्टर पे सो 1N HCl 1 normal HCl is equal to molecular weight of calcium hydroxide कितना था 74.09 को जब हम 1000 से डिवाइड करेंगे क्योंकि यहां पर 1N है अकर 0.1N होता है तो 3000 से करते हैं यह जो पॉइंट है वो 3 आगया जाएगा एक दो 3 सो हमें क्या मिल गया हमें मल जाएगा 0.07409 7409 हमें मिल गया 1N 1 normal HCl is equal to 0.07409 gram of CAOH2 CAOH2 यह हमें equivalent weight मिल गया thank you so much क्यूएखआड लुएट जबेंगा क्यूएगग